नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है सुनील चौधरी और मैं एक बिजनिस आटोमेशन कंसल्टेंट और बिजनिस आटोमेशन कोच भी हूँ और इस वीडियो में सर्फ मैं इंपोर्टेंट आपको एक इंफोर्मेशन देना चाता हूँ सबसेदा इंपोर्टेंट वो यह है कि अगर आप जी सूट का जो लिगेसी फ्री एडिशन यूज़ कर रहे थे अब तक तो अब आपको उसके लिए पैसे देने होंगे उसको आपको अपग्रेड करना पड़ेगा और आप इसे कर लीजिए अगर आपको इसे फाइदा है तो और फाइदा नहीं है तो अपग्रेड मत कीजिएगा पर मेरा मानना है कि इसके आपको बहतरीन बहतरीन फाइदा आप तक हुआ होगा तो आप इसे अपग्रेट करे बिना नहीं आगे बढ़ पाएंगे और यही Google जैसी कंपेनियों की नीती होती है कि इतनी सारी वेल्यू एड हम आपके बिजनिस में कर दें कि जब हम आपसे कोड़े पैसे मांगो तो बेजिजयक वहर महीने आपको पैसे दें डिटेल में बात यह है कि Google वर्कस्पेस जून एक 2022 यानि अभी चल रहा है आपका मई जून यानि 30 दिन बचे हैं 30 दिन के अंदर अंदर आपका एकाउंट की कहानी चेंड होने वाली है या तो आप इसे खुद अपग्रेड कर लेंगे या आप फिरी ऑप्शन के ओपर चले जाएंगे या गूगल आपको खुद अपग्रेड कर देगा यही तीन ऑप्शन है या इस चौथा ऑप्शन भी है कि आप गूगल की सपोर्ट को कॉन्टेक करें और बोलें कि भाई जो आप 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 कर रहे हैं उसमें आप हमें मत कीजिए अभी हम बहुत गरीब आग मी है सबसे लास्ट में कीजिएगा तब हम पैसे वाले हो जाएंगे तो ऐसे करके आप उनसे रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं कि भी हमें सबसे लास्ट में अप्ग्रेड कीजिएगा कि हम 54 बनिया हैं जबकि मेरे clients के पास जाहतर 125 वाले हैं बढ़ मेरे पास Google Meet की recording करनी होती है इसलिए 700 का है और अगर मैं उसे जूम से compare करूँ तो जूम वो सारे features दे पाता है 152 रुबे महीने में और सिर्फ Zoom यहां आपको Google Sheets, Google Docs, Google Meet, Gmail और तुमाम दुनिया की features मिल जाते हैं 125 महीने में सिर्फ recording की वैसे मुझे 700 महीने देने पड़ रहे हैं बट सिर्फ recording नहीं उसमें मुझे बहुत सारा TV टेराबाइट स्पेस मिल जाता है इसको मुझे लगता है lifetime के लिए ठीक ही है अननेसेसरी चीजों को आप डिलीट करते रहो नैसेसरी चीजों को अमेशा रखो उसमें आप unlimited photo हीच के टेराबाइट बरवाद करोगे तो बात अलग है बाकि काम की चीजों की बात कर रहा हूं मैं तो यह है तो if there is a no cost option तो no cost option भी है उसमें आपको सिर्फ gmail मिलने वाला है custom domain नहीं मिलने वाला है अब सीधी सी बात है custom domain होगे तो पैसे देने ही पड़ेंगे my dear friends और Google Drive रहेगा आपके पास meet रहेगा सब कुछ रहेगा कहने का बात है जो normal gmail user के पास होता है वो सब कुछ आपके पास होगा custom domain की setting नहीं होगी to be very frank इतना ही है इसमें ज्यादा नहीं है और आपको जैसे पहले बताया कि आप बाद में पैसे देना चाहते हो तो अपने आपको waiting list के last में नाम डलवा सकते हो वहाँ से आपका हो जाएगा जून एक से पहले बात कर लेना हम पाईसे बचाने में बहुत इंट्रेस्टेड हैं पर मैं मानता हूं कि अगर आप Google का जी सूट का legacy free edition use कर रहे हो इसका मतलब आप business में बहुत aggressive हो technically भी बहुत sound हो तभी तो आपने Gmail का Google का legacy free account इस्तमाल करना शुरू किया था मुझे नहीं लगता कि हम में से कोई भी business owner ऐसा काम करेगा कि वही वेटिंग लिस्ट में मुझे आगर डाल दो मैं मतलब 100-200 रुपे महीने भी नहीं दे सकता इत्ती सारी services की ऐसा मुझे नहीं लगता कि मेरी community में कोई है at least कोई भी business owner ऐसा होगा तो that's all my dear friends बस इतना है कि फरक कुछ नहीं बढ़ने वाला आपको जाके अपनी billing settings change करनी है अगर आप फिरी edition यूज कर रहे हैं तो आपको billing setup करना है credit card से most probably credit card से नहीं तो debit card से करतो आप और आपकी billing settings होने के बाद आपको आटमेटिक credit हो जाएगा debit होता र केंदर, automation केंदर, email marketing केंदर, please contact me, I will help you at a very very affordable cost. Thank you very much, have a nice time.